पहुती मान कियोंके मानिय रांगिलास सर्मा जी अद्देक्स द्याराम जी नाम तो सबके मानिय रांगिलास जी में ले दिये इसके सम्मानित मंच और साथियो समय बच जाएगा देखिए ये महासंपर का भ्यान देश की सारी लोगसभा शीटों पर पांचो ब्यारीस लोगसभा की शीट हैं देश में और भारतिय जन्ता पार्टी आवाज कमारी है तो यह बारे-बारे गुंजो है वह यह हम केड़ा पिछावाद ही इसका सिस्टम है पिछे जोट लगार तो बारती जन्ता पार्टी सारे देश में पूरा एक महिने के लिए यह महासंपर का भ्यान चलाया बाद है और उसी उप्लक्ष में हम किछले कई दिनों से अपनी नो की नो विदान से बाके सभी मंदलों में जाकर वो संपरक साथ रही है और पूरे नो साल का कारिय काल जैसा मामिय परढ़ान मंतरी नहेंदर मोदी जी का रहा है उससे पहले का भारत क्या था और इस नो साल के भारत में क्या अंतराया वेसे तो मेरे बताने की जरुट नहीं है अज हर आदमी उस बात को जानगता है ये देश उनिसो संटारीस में आजाद हुआ था और एक लंबी लड़ाई के बाद आजाती मिली थी हमें पता नहीं कितनी पीड यहां चली गई नपए साल में चैर पीड चली जाती है लाखों आदमी सहीद होए तब जाके हमें आजाती क्योंकि इसी देश पर अंग्रेचों ने बहुत से बीज भी बोई जिन लोकों ने साथ दिया अंग्रेचों का इन्हीं हिंदुस्तान के नबाब हों या राजा महाराजा हों उन्होंने जानगूज के एक उप्सन जारी कर दिया कि जो हमारी मदद करेगा उसको वो काओं हम परी में देदी में ओर मेहन्दरगाड तो भुगत-भोगी है कि इसी महेंदरगाड को मुफत में महराजा पट्याला को मिले ऑफ दोर लड़ा लड़ने पड़ती थी महाराजा पट्याडे के खिला पलग अंग्रेचों के खिला पलग और उस आजादी के बाद जब 1947 में देश आजाद हुआ तो एक समीधान लिख्या गया लिखित समीधान दो साल से भी ज़्यादा समय लगया समीधान को लिखने में और उस वक्त के वो सारे महान पुरस उस समीधान सभा के अंदर थे विश्तरत समीधान कि ये देश कौन चलाएगा इस देश की आम जनता वोट के अधिकार के दवारा के अंदर में अपनी एक सरकार चुनेगा परदेशों में भी परदेश की सरकार वोट के अधार पर बनेगी विदाइका के तोर पर देश का कानन समीधान के मुताबिक पार्यामिंट बनाएगी परदेश का कानन विदान सभाओं के मारफ़त उन परदेशों में बनेगा और इन सब काम करने के लिए एक कारिय पालिका भी होगी कारिय पालिका का मतलब है कि भारत के बड़े से बड़े अधिकारी परदेशों के बड़े से बड़े अधिकारी और छोटे से छोटे कर्रक्षे लेकर पटवारी तक जितना भी शरकारी अमला है वो बतोर कारीय पालिका विदायका के कहने पर उन कामों को करवाएगा और इन सब की तनखा आपके ट्रेक्स से पैसा वसूर करके वो तनखा लेक काम करेंगे चाहे दरंबीर हो रामविलास जी हो देश के परदान मंतरी हो देश परदेश का चीफ सेक्रेट्री हो परद्ब्व देश के आदाती के लटाई तो सब नो लड़ी हो जैसे जैसे सत्ता हमारे आथमा आई हिंदुस्तान के लोकों को चुनके जाने के बाद सत्ता हाथमा आई एक नई बिमारी पैदा होई ये मेरा ये उसका इसने मेरा वोट दिया इसने मेरा वोट नहीं दिया ये अमारी पार्टी का है और अपने अपने हित को ध्यान मर रख कर एक ऐसा माहौर देश में पैदा कर दिया कि बगार सिपारिश काम ही नहीं हुआ सिफार्ष चाहिए पैसे की हो या पॉलिटिकल ही हो समीधान के मताबिक जब देश को चलना चाहिए था तो वो हम नहीं चला पाई आज आप विक्षित देश की अगर बात करें आप यूरोप के विक्षित देश में जाईए अमेरिका में जाईए वहां पर आम आदमी भी उसी लाइन में मिलेगा वहां के किसी लोकसभा के सांसद को या असेंबिली के सांसद को लीटर को कोई नहीं जानता वो भी उसी लाइन में मिलेगा और हमने अलग अलग कर दिया कि देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने जैसे ही संता समाड़ी सबसे पहले निरने लिया कि ये देश सम्हीधान के शाब से चले कि उनका सपना है कि दोजार संतारीश तक मैं विक्षित देश की स्रेणी में लेकर आँगा इस हिंदुस्तान मैं मानता हूं कि इतने साल की लंबी बिमारी क्योंकि हमारी आदत सब की डर्द शुकी थे यू सोचके कि वहीं तो मारी सलकार आगी और फेर लाके काई यह पहले नहीं कि भी तारीक को यह पोली सुणता प्राम विलाजी तननर काम देगी गए से तानक्लू निकरूंदे काम और यह कहीं ने कहीं दर्द सलकडे लग्या सभी वरकर को कि आरेक तबादला का अधायूत हो यह जाए बड़ी ने कि लेकिन समीधान में यह कहीं नहीं लिख रख्या कि सिर्पार इस पर तबादला होगा जाए केंद्र हो या प्रांथ हो परदान मंत्री जी ने बढ़ते ही इस चीज को सक्ति शेलाकू कर दिया एक बार पंड़त चली जी लाला एक्सपायर होए तो मैं उनका लड़ता था खुलदीव सर्मा वो मुझे बताने लगे कि मारे पाव जी नुका अगर दे कदें एंपी बढ़े जब बेरा लाग केगा यह कड़ता बातरे ठाई हंडो जो फाइला ने कुमी जाई हो लेकि उल्टे आजाओगा जाए एक भी तबादला हो जाए मेरे गल्लाए पड़े है लेकिन परधान मंत्री जी ने पॉलीशी बना दी अगर मानी राम विलास दी ने एजूके सिर्फ पॉलीशी के जाब से तबादला हो जाए सारे देश में उसी परकार से यह काम होते हैं और मोती जी ने देश के सभी प्रांतों में डारेक्शन दे दी कि नहीं हमने देश को आगे बढ़ाना है यह सिफार्शी चक्त छोड़िये इसलिए यह जो इंटर्बू सिस्टम था सबसे पहले केंदर ने लागू करया देश में के क्लास वन और टू छोड़ के क्लास थ्री और फॉर्थ में कोई इंटर्बू नहीं होगा और उसका फोलो अर्याना सरकार ने भी किया देश के बहुत से प्रांतों ने किया जन धन खाता जो खोल लिया गया वो क्यों इसलिए खोल लिया था कि डारेक्ट बैनिरी बैनिफीसरी को सीधा पैशा मिली विचलिये को ना जाई उधान के तोर पर आज गेंगों का पैशा सर्चों का पैशा ने के उला रिहाने में पंजाब में भी अधर सीधा पैसा जाता है इस देश का पार्ट पंजा बेस्वीपक्स की सरकार हो वहां का मुख्य मंतरी का एक दिन मैंने ब्यान पढ़िया कि मैंने 25,000 को रुपा सीधा खातम बेज दिया अरे तुम कोन होता है पैसा तो सारा भारत सरकार की गाइड लाइन है उन्हें की जिम्में पर पैसा दिया जाता है आज की सरकार किसी परदेश से भेदभाव नहीं करती पहले जो टेक्स की कलेक्शन थी वो एक अलग-अलग सिस्टम से आपती थी पहली बार जी एश्टी लागूटी ने और सरकार चलाने के लिए धर्म जाती वोट की राजनिती नहीं कीजू वो करो हमने देश को अग्रनी देश में लेके जाना है और जिस देश में जाट पात धर्म गोत्तर चल जायेगा वो देश आके नहीं बढ़पाईगा यही न कर्मादीजी का सपना था इसलिए उन्होंने नियम कानून मुनाई आज उसी की वज़े से लगभग पूने दो लाक क्रोड रुपया महिने का बतोर जीएस्टी कठा होता है बजट देखो पे तो 45 लाक क्रोड से ज्यादा का बजट इस देश का सालाना है उसी पैसे में से कें पर पैसा खर्च होता है और सबी पर देशों को बगएर वह भाव कि अनुपाद के शाब से पैसा दिया जाता है ताकि वह पर देश प्रदेश का अलग अधिकार है उनका टेक्सी का क्लेक्शन का अलग है वह अपना अलग लगा हो तो उनका और रहन निंग है उनकी वालग क्रोड में से उनको भी देते हैं फंचायच के खाते तक देते हैं तक देखो पर डिपेंड करता है कि उसको किस परकार लगाता है लेकिन वो पैसा जनसिक्या क्या अधार पर शीधा देखते हैं माले मरधान मंत्री जी किसी परदें से भेदवाव नहीं करते हैं कि निती आयोग तो भठया है वो औकिस परकार से हमने मिल इन जरेंशिन्स कर नी है जे अड़िए मिल ज्या इन करनी है या एलेक्रिफिилось करनी है या स्टेशन को स्टेश्च बभेड करना है यह नई ट्रेंश लानी है घंबी सब्सक्राइब दूरी की हों डबल डेकर की हों ये सारा काम रेलवे मिनिस्ट्री करेगी इसी बजट में पहले रेलवे का बजट अलग होता था अब बजट के अंदर सामिल कर दिया अगर डिफेंस की बात ले तो आज से नो साल पहले रक्षा मंत्राले की क्या पोजिशन थी मैं पांच साल डिफेंस की कमेटी में रहा हूं लेल अधाक से लेकर नोर्थिश तक साइना के अब फोज उन्होंने बेस बना कर एर बेस तक बना रखे थी और हमारे अपने अधिकारी कहते थे कि अगर इन्होंने कभी अंदर आने की कोशिश करी तो हमने तक तीन दिल लग की शारे तो सारा ही महले के उपर बीयारों ने बढ़ाई हो या एन्मेश ने बढ़ाई हो ऐसी सडके मणा दी और हमारे पीष मनगे चाहिण अनल तो सोची थी कि पर एड़ इंक इत्रे सरकार होगी लाम की छोटी सी लाटी है छोटी सी सरड़क बाग की थी वह सोचे ने दो दिन में बना दियो और यह वाग ठाकी नहीं देख सकते हैं उल्टे बाजना पड़े हैं यानि यह है को मजबूत परधान मंतरी का काउन वी देशों में बाज दुनिया दो तक्तों में बढ़ चुक सकूर देखते हो कि पांकिस्तान की क्या आद्र अर्फिन पांठिक की क्या आज़ात प्रोस में स्रीलंका हो दूसरे देश हौ में ऐस्धां कर गुयों दूसरे को देख कर आणख भी सीन नहीं मिलती एक मातर हिंदुस्तान तरह सदूला लड़ाई सारें के अपसरी में अगर कोई दूसरा देश रस्या पर तेल मांग ले तो उसको पर पावंदी लगा देता है अमरीका या यूरोप हर जगे और हिंदुस्तान की ताकत देखिए अमरीका को भी कह देता है कि आप शूप रहे हैं हमें तेल की जुरूद्ध रस्या से लेंगे और रस्या अगर यूक्रेयन के वह अंदर बड़ करता है तो हमारा परदान मंतरी वहां भी आख देखे देखता है कि हमारे बच्चे हैं पहले पहले उंको निकालो तो पिसी कीमत नहीं है यूक्रेयन का राश्ट्रपती भी हां के कहता है मोदी जी नहीं जब किसी दुनिया का इतने बड़ी दुनिया में किसी देश के परदान मंतरी की इतनी बड़ी वकात है जो तोनों ताक्तों को प्यार से करें ब्रागे करें और बात मनाए केवल अपण कभी नहीं देख्या होते हैं वरना तो च्वटी शी बात होते ही जुक जाते हैं इंस्टिचूट आता था दिल्ली में तो बड़े बड़े ओर्डिंग मौना लेकर खड़े हो जाते हैं सारे अपसर भी सारे उनको उपर लादे हैं रोड के उपर के फलाना राष्ट्रपति आ रहा है फलाना गवर्णूर आ रहा है आज से एक साल पहले यार स्वा साल हो यह इंदुस्तान में रात ने चुप चुप के से हाया मोदी जी से मिटिंग करिया अगराबाद आउसमर रूटाय चलिया गया किसे न सवागत नहीं करें वरना तो यह देश कुप्ता बिल्ली की का भी सवागत करें तो यानिया कि ताकत है आपकी और उसी ताकत का ये पसर है क कि एवल अंतर राष्टी सतर पर नहीं इंदुस्तान के अपड़े सतर पर हम देखें उनके एक सोच है प्रधान मंत्री जी की कि कि मैं रक्षा मंत्राले के साथ साथ मैंने अंदरुनी आलात्मी सुदारने हैं वेल फेर के नाम पर 142 क्रोड में से 80 क्रोड आतमी का प्रेट कि पर्देश की आद्धिया वादे लेजगनते का या तो सरकरी तंकाले रहा है या सي пятthen ले रहा है और ये दिन नो तीन तेंट में यह पैसा कहां से आया कैसे आया वो तो नरेंदर मोदी जी जाए नया ट्रेक्स कुछ नहीं लगाया फिर भी वेलफेर के नाम पर 50% आबादी को कोई बिमार हो जाए तो आई समान हो चीराई हो वो एक अलग चीज है कि हम वो सारे कागज अभी तक पूरे नहीं कर पाए लेकिन सब को कहीं नहीं सरकारी मदद देते हैं बगेर कोई नया ट्रेक्स लगाए दुनिया की बड़ी बड़ी आर्थिक ताक्ते वहर है कि मोदी जी इस पैसे को कहां से लेगा तो नकली नोट को निकली इसलिए नहीं मैं कहता हूं हिंदु दुनिया में केवल यूरो और डॉलर चलता है करंशी के तोर पर मोदी जी के आने के बाद इससे पहले हिंदुस्तान का 500 का 100 का नोट अगर कोई दुनिया के दूसरे यह समय जागी कवा के लिए पकट रपिये और मन नहीं चस्मा दे दे या मसीन दे तो पहले केते थे पहले इसका यूरो चेंज करवाले या डोलर ले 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 और अब अध्य से ज्यादा दुनिया के देशों में हमारा रुपयात चलता है यह करंशी है पहले जब हिंदुस् देगा नहीं देगा कहां ले जागा और अब इंदुस्तान का आदमी किसी एरपोर्ट को उतर लो विक्षित देशों में सब तपल्या न्यूंगा का इंदुस्तान का आया है आजा मेरे मेरी टक्सिम बैठ को एक मान समान देता है कि अधिश्य बता हुथा कजाकिस्तान की राज दानी है ये तासकंद हम कुछ साल पर ले चले गए आप एहरान है जाओगे जिस तासकंद के अंदर से यह चंगेज घां पापर मुबल एंपायर जो वहां से आये थे वहीं से आये थे आज वो हिंदुस्तान के हर आदमी की कि इज़त करते हैं 100% और जब को पाकिस्तान का मुस्लिम कंट्री है फो पाकिस्तान का कोई चलिया जा तो चोर समझें नों को भार काट इसने और ताहरी इज़ती करें है इसाजमाद जानों को ज़िष्ण दाराए ये उत्तियों आप अब दारा 370 के बारे में पता नहीं ह हम तो कह लेते हैं कि हम दारा 370 कर ये 370 करड़े का फायदा क्या होका ये सोच नाज़ा है ये हिंदुस्तान दो तरफ से समुंदर से गिरावा है है मंगाल की खाडी हो या आरव सागर भू एक तरफ लिखा करता है एक मातर जगह ऐसी है जहां से बाही आमलावर हिंदुस् और तो वह बतोर मुस्लिम आये हों और आज से नहीं लगवाद ग्यारा बारा साथ सो साल से वह रूट के ले जाते हैं उसी का एक पार्ट है जम्मु कस्मीर जहां से वह आते हैं और जम्मु कस्मीर को अजादी के बाद एक ऐसी स्टेट बना दी जिसमें हिंदुस्तान का अग्या में कई का अदमी अगर कोई महिंद्रगट का अदमी कस्मीर जाए का उपर एक मेले बनेगा और जम्मू डिरीजन के अंदर एक लाख बीस हजार की असेंबिली का एक मेले बनेगा संख्या का इतना फ्रक कर दिया बोट किशे ने गेर लिओ सरकार बढ़ेगी उन दो परिवारों की चाहिए वो शेख अब्दुल्ला परिवार और उम्हेबूपा परिवार बोट किशे के गेरियों कि उनकी शीट जैदा है तिन सो सब्सक्राने के साथ साथ क्या क्या मोदीजी ने ले और लदाक यूनियन टरिटी बना दी और जन्शन क्या के आधार पर नया डिलिमिटेशन कर दिया कि सारे बोटन अबराबर मायट दो बाई जिसके गणे बोट संस्के मेले बुनेंगे और एक बक्करवाल गुद्र एक ऐसी कास्ट में आते हैं वहाँ पर उनकी रिजर्वेशन सीट अलग से रिजर्व कर देंगे और जैसे ही यह काम हो गया जब भी बोट पड़ेंगे वह दोनों परिवार तो सपने ले लो बढ़ कि अब सारा एक पार्ट हो गया यानि परधान मंत्री जी की सोच देखिए कोई जबाया तो एक फैंशला लिया कि हमने हर आतमी को सवस्त रखना है इसलिए देश में पहली बार हर जले में चाहे जला छोट्रा हो चाहे जला बड़ा हो और याना हो चाहे पंजाब हो राजस कि स्टेट हो चाह전 कि स्टेट हो और जले में करुड़ा हो चाहे सोच की हामने परधान मंत्री जी मेडिकल कोलेज हर जले में बढ़ना बहुत बड़ी बात है एंज भी संख्या बढ़ाओ आई आई एम की बढ़ाओ आई आई इंटी की बढ़ाओ और उसका असर देखे परधान मंत्री की विदेश निती की सोच देखे जरा मेरा एक साथी माने से रहता है वाज से दस बारा दिन पहले चाइना चले आगे और चाइना जब गया तो उसकी 16 जगे मीटिंग होई मसीन जी के लिए तो कि बहुत बड़े पार्ट ऐसे हैं मसीनों के जो चाइना से आपते हैं उन में से 14 आधमियों ने जहां उसकी मीटिंग थी यह मन्या कि एक टाइम हैसा आएगा हिंदुस्तान तो बरोच करेंगा ज्यादा यह हमारा चाइना तो डूबएगा चाइना का अदुमी सरा देगे मोज़ी है इसका मतल उनको नजरा रहा है क्यों यूरोप और अमेरिका ने जहां पर्तिवन लगा दिया वहां हिंदुस्तान ने भी एक नाया काम कर दिया ने कर नोटी ने कि मशीन बनाने वड़ा पहला मशीन का मालेक उसका टीफ इंजिनियर अपने साथ सो वर्कटर लेकर आता था कि यह मधगा हो गया तो नहीं ठीक करेंगा या मशीन अगर सेच नहीं तो हमारा आदमी ठीक करेंगा लेकिन मोदी जी ने कहा के नहीं तेरी मशीन लेके आओगा एक चीफ इंजिनियर वो दो मिनेर और छे महिनेर उसको दुमा में भीजा और हिंदुस्तान के आदमियों को तू ट्रेंड करेगा और उल्ट्रा चला जागा वह निलाड़ों आदमियों को मेरी तरक से भीजाब ब आप ट्रेन के साथ साथ ट्रेनों को देखो कि आप मेंजर्टेट में बैठे हो कितने ट्रेन दूर दूर जाना नगी पूरुब से लेकर पस्चिन तक उतर से दक्षड तक किसी ने सोच्चा था कि पहले ट्रेनों की संग्या कीतनी तिर आज कितनी है सड़कों की अगर हम देखें तो आप अभी जाके देखना गुद्राज के कांडला से लेकर पंजाब के अमर्च से भी आके तक एक ऐसा बहुत माला का प्रोजेक्ट है जहां बारा गंटे लगते थे आज साधे चेर गंटे माद में पूंचे ले आप कभी देरा तुन जाते हो लखनों जाते हो ऐसे ऐसे रोड बढ़ा दिये कि आदमी सोच भी नहीं सकता कि ऐसी सड़के भी हो सकती है थोड़े दिनों में हमारी जब यह कोट पुतली शालोवर जुट जाएगा तो बंबै भी हम आदे गंटे में पूंचे ना स्वरी बारा गंटे में पूंचे में और एक आदा गंटा कम करने के लिए जब आप आप यहां से चड़ते हो चंडीगड के लिए अब भी हमपान जमीन का पैसा दे दिया और फंचकुला के ख़दर के साथ सीधा एक तरफ एएरपोर्ट रेटर शीधा यहीं नहीं आज हम दिली में जाते हैं तो दिली में घुशेजें गुरगावां की तरफ से या हम बादरगड की तरफ से जितना टाइम हमें दिली जाने का लगता है उतनाय टाइम हमें दिल्दी में लग जाता है, तीन प्रकार के एलिवेटीड नेशन आईवे के प्रोजेक्ट, एक सीधा दवार का रोड को कनेक्ट करने के लिए बाट्शा पारट टू, सीधा रोड कैसे बने, इसी प्रकार से बादरगड में 25 मिनिट में हम सीधा एरपोर् के दाट मंतरी की यहार हम डव्लवपात्त पैसे कर सकते हैं उसके लिए जितना पैसा परदेस्वों को जरूरत है जहां केंदर सर्कार अपना काम करती है वहीं पर देशों को भी बरपूर बजट सरड़क का है तो परधान मंत्री गरामिन सरड़क योदना से नबाड से वर्ल्ड बैंक से गारंटी देखती है भार सरकार के इतना करजाप ले लो हम जिम्मेवार यानि इस परकार का बोकस कर दिया परधान मंत्री जी ने के मिल्ड दो हजार संताड़ी स्टक मैंने तो इस देश को एक विक्षित देश की स्रेणी में लेके आना है विक्षित देश की स्रेणी में इसीलिए दाद्धा जो करे थ ना दूसरी पचंडाल चोकडी जरूरती नहीं आज से खिलाप शे खिलाप के आदमी के पास चले जाओ क वो भी नुक है, उपरला तो मोट दिने भी लगा, सारे देश में, सारे केड़ जा कि लाजस्थान में पूछ लो, पंजाम में पूछ लो, शरकार तो हम पार्टी के, दिल्ली में जा कि पूछ लो, दिल्ली में केज़े वहार बेठ्षया होगा, कुछ दिन पहले, अभी ये अमेरिका, यूरोप में गून की आया, और इसका जो मुख्य सलाकार है, वो है सेम पैत्र होता, जो उसने चलावे है, और जब रहुल गांदी को परमोट करने के लिए तरह तरह की उल्टी बात करवा रहा था, तो वहां के मीडिया न पूछ लिया, कि निरेंदर मोट दी के अगला निमोट दी के कारने देश आके बढ़ गया, तो महरे खतर हंड़ है कि इस कार देश में यह आलात है देश में, यह आलात देश में हैं, आप इमान दारी से देखिए, जो किशान की बात करते हैं, दूसरी पार्टिया, मुझे याद है 2000-2001 में हम MLA थी, और जब जल किसान के नाम पर है, इन दोनों के उपर इतना ज्यादा फोकस किया है, सबसे पहले तो मोटा नाज है, बाजरा हो, चणा हो, मूँ, पूड़त, जो भी मोटा नाज है, जो पर ने आपने घरीब का बोखते हैं, इस बोशाव करांगा होगा है, पर ने हो गरीब का, सारी दुनिया में मैसेज दे दिया, जब हिमारी तो बचना है तो मोटा नाज पैदा क्रोर युए खाओ, ताकि इसका वेट बढ़े, थोड़ा पाणी ते ज्यादा पैदावार क्या हो सकती है, जीरी और गयों तो थोड़ा पाणी से पैदा नहीं होगी, इसलिए जलसंद साधन मंत्राले ने दो प्रकार का पैसा आपको दिया है, और मैं दुख के करना चाता हूं कि महंदर कट जला उसमें पिछड़ा हुआ है, सोच नहीं पारे, वो क्या है, साधे तीन हजार करोड की लाकत से पाद्जे वावास पहड़ से लेकर जहां से जमना लेपती है, डवलू जेसी और इस्ट करनाल, उसकी कैसे बढ़ाई जाये, उसकी जोर्म से करनाल से तरनीगर जाते हो, तो जो हमारा टूरिजम का है, वहां देखते हो के पहले जो डवलू जेसी थी, उसकी कैपस्टी कितनी थी, राज कितनी होगा, मदून के पास ओकमंडेसिन कैनाल थी, वहां भी करनाल तो यह कभी ध्यान दिया हो, यह सारा पाणी जेलन में डाल सतनाली तक, हमने उस पाणी को भून भून देना है, और भून भून तक देने के लिए, देने के लिए 90% सबसीड़ी बाहर सरकार में दे दी, क्या दी है, यह अधर कोई किसान, अकेला नहीं तो चैर मिलके, साड़े बारा एकड बीनिमम, क्योंको चैर पांस मिलके साड़े बारा किले तो क्ये इसके हैं, कि हमने खेट में पानी चाहिए, ज्यादा रखबाचाए, अजार एकड़ हो, उस में उसी की जमीन में एक टेंक बनेगा, जब च्यार इंस्येदार या च्यार अड़ोसी प्रोसी मिलकी ने, मातर दो हजार घज की जमीन, अपनी जमीन की लेक सरकारी है, बीजड़ी का कनेक्शन है, सो रूर्जा का है, सरकार देगी, सप्रिंकलर सेट या ड्रीप इलिकेशन के लिए सरकार पैसा देगी, ताकि उस पानी से हम पैदावार बढ़ा सके, लेकिन कुछ जले इसमा आगे निकर जले में में मिकाटा के दफ्तर में जो मैं सरकारा करता हूं, तो बहुत कर्मेटली की सनारी में सभी साथियों से मेरी पराजना है, इस चीज को पढ़के, समझ के, इन चीज़ों को आप जरूर जहां दोगे, तुकि हमने इसका फाइदा लेना है, और जब तक हम इस चीज का फाइदा ने जेंगे, तो उसका कोई फा सब्सक्राइब की होती थी, अब सरकार ने सारे देश का टार्गेट फिस्टिया के दोजार तोबिश की आखरी तक, मैंने देश के हर गाओं, हर डाणी में ये पानी देना है, पीनिये का, इसी देने लोहे की पाइप ख्रिदी, जार ये सारे देश में, और याने में 40% पर करना है, छोटा करना है, मैं मानता हूँ, जब कोई नई स्कीम लागो होती है, तो उसमें लग जाता है, और कई बार हम समय तय कर देते हैं, इसलिए इन को धीरे देने जब हम कंप्लीट करेंगे, तो आने बड़ा टाइम ऐसा होगा, कि आपको एक पर्मानेंट्स, स्रोलूशन हो जाएं लेगा, इसी परकार बीजडी के मामले में, भार्थ हमाने, बीजडी के लिए बाहार चाहरकार ने, भार्याना बीजडी करन आज से पचासाल पर कांवा तो बीजडी की इतनी दिमान नहीं था, इसलिए, भीजडी कीorious के लिए बार्ट हम पैसा देए इन्होंने अपने सब्स्टेशन अप्रेड कर लिए लेकिन अब एक गाइड लाइन उपर से आगी कि जो आप लोकों से लाल डोरे के बाहर अगर किसी का घर एक किलोमेटर के दार्य में है एक किलोमेटर का मतलब हो गया पंदरा सोड़ा किले तक कोई डाहियां चोटी मोटी हैं तो वहां वीजडी का कनेक्शन कोया लाइन की बजाए घावाली से जाएगा ये कंपन सरी कर दिया लेकिन इसको लेए आप लोग भी समझो और समझाओ वो नोट्रिफिकेशन की काप्टी जिरूर लेओ नहीं तहीं जोंक है जैसे खम्या काप्टी शावी तू दे प्रांस फर्मर का भी तेरा लाग एगा इन चीजों से हमने प्रिश चुटवाना है वीजडी के मामले में अगर आप गेराई से देखोगी तो कांडरिस की सरकार में 16-17 रुपे यूनिट के प्राइट कंपनी पैसे लेगी समझोता खर्ती है कि हर्याना निगम को हम तो 16 रुपे में विजडी देंगे हमारा समझोता करो 25 साल का दो चार के सो बद मुझे पता है जाके मैं तो हमें सब्सक्राइब के पास जो प्लांट लगे हुए और मौती जी ने आप सोच भी ने सकते उसका कितना रेट कटा दिया विलाजी से ने भी देवी से 2.70 रुपे से एक पिसा उपर कोई जूमत है कहां सोबार पिये कहां दो रुपे सब्सक्तर पैसे कहां गया ख़जाना से य अब अब बिल्कुल करया है तो हमने तर शारी उमर में एक साल पर क्रया अर यू नरंदर मोटी जी तो हर साल बहत्तर जार करोड किसान का सित्य खातन देंडा करें पोलिश नी बना दिया जिने वह अपनी अपनी तो कह जेते हैं जो उनसे पुछे तो कोई को बात इसी बता जाओ यार उस्मत बैस नहीं करें तो बैस फिर बताओं तूसरी तिजा माजेंगी को जायत में कोई गोत में कोई भलानी चीज पहें तो फिर चूटकी बरेसे इसने ना दिये तेरी इसकी पड़ोसी कोई बढ़ दी यू खास से उसका तूमें रखा नहीं है तो यह कोई ब स्कीम है वो स्कीम हर रोज कीतनी दे दी कि वो पड़ आजे कहां का भी समझ भगो जांदी जैसे परिवार कोई चाज पत्तर पेकड़ पड़ना हला गया विजड़ी अला गया एक या बोला है या पी आईडी से क्ये ना माले महिस्टार प्रोपर्टी आईडी तो हमारी कल म है इसी मामले में और मुख्य मंतरी जी ने तीन लोग सभा के सांथ सद्र महां के विदायकर पारिटी के पता अधिकारियों से डिस्कस कर लिए जब अपनी लोग सभा का नमर आएगा तो हम भी जाएंगे कल स्टेट लेवल की मीटिंग है हम भी अपनी बात को आंगे वाई अजिकर खाबे दॉक्तने ज्यादा थैयार मंधर नहीं है कि इतना ज्यादा क्यान हमें नहीं है महताइब दूसरे नहीं कि तम मदब भुगे पे मैं मैं तदीव रखा था नपवे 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 तो जार चोडिश है पाचली मीचिंग हम एवी नपवे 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 तो जारा चोडिश किला अप्रस डिया पाचसर बता कि लेख और आहोगे कि उसमें नाम डालना है और मने टलिया इक है तो इतने system होगे नाय थोर्भ मि तुझ आर्यों करते एक वो मने इस देवंदर से रिक्वेस्ट कर दी बता बटाने हैं लेकिन बताए देश तो चाल आप नहीं करती तो यह था बाई कोई शिपास नहीं करते गए तो मन आपने आदमी के थरूँ देवंदर देवंदर बात करी और मने इसका बट सक्ट डाल य तो उस पर आगया ओके बोलना है स्क्रीन उपरे उपर आगया है वो स्टेटस पर आगया तो बंबई तो मेरे तो रहे जड़ा कर देखो नहीं तो नहीं तो नहीं हो रागी या उरागी इसलिए मदादा आप आप भी बुख्य मंतरी को यह कहो जब तर आपान शिम आउसन नहीं तेगी थी कि वह दराम जी कि जसा है आगया जो पुराणी से उन नहीं को इंपलीमेंट कर लिए ताके महारे दीरे दीरे समझ माया जा लिए मुख्य मंतरी जीने तो आई-पेड रोस होता चलाना आवश कि इसलिए एक क्योंके सभी लोग सभा में मीटिंग होंगी केंद्री नियतरता होंगी इसी जून में 19 जून तारिक सा आपनी भी आज सो मारे आज सो मारे नामर चोद्री और शिवानी तक का ही इनागका का भी पुड़ाती ताद्री मेरी प्राशना ताद्री 11 तारिक ने हैं हरुब भी दानसभा के अलग अलग करूँ है तो ठीक यहरा मज़े है। तादरी करिए हरुब धानसभा के अलग-अलग सीट रिजरब करीए हैं और केवलिए एक अजार सीट रिजरब हैं जहरा नहीं करीए हैं अजार तो में जो पामी जब पांस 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 अज़ाओं तो सिर्फ अजार आदमी अपने महिंदरगेट बलोग का नंबर साइच छटा है उस बलोग में उसमा अपने चले जाओं तेगवादा लेवापां देवलाग चीवनिश्क ठाने हैं तो दो चैरहं को थो चैरह हुआ के थे न्यू कर दिया तो जब बंसीला लाड़े वर्क कर लाग एन वह को पांच मार्च की रेली की तो उनका माइक मेरे से प्रॉटांए यह पांच नौप वार्च गौश्चा पांच पारक पारक झाल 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 झाल